हेलो इस वीडियो में हम होम टैब के अर्डिटिंग ग्रूप के बारे में जानेगे तो इस वीडियो में हम सीखेंगे कि आटो सम कैसी किये जाता है ओटो एवरेज कैसे निकाली जाती है ओटो कॉंट नमबर ओटो मैक्समम नमबर और ओटो मिनमम नमबर कैसे निकाली जाते है के बारे में सीखेंगे एक्सल में बिना फार्मूला लगाए ये सबी काम आटोमेटिक कर सकते है इसको करने के लिए जैसे suppose करो यहां पे हमें sum चाहिए यह English subject है इन सबी numbers का यहां पे हमें total चाहिए तो इसको करने के लिए हम पहले किया करते हैं जैसे यहां पे formula लगाते है equal to equal to के बाद यहां पे लिखेंगे sum जैसे यह sum लिखा यहां पे double click किया इसके बाद यहां पे range select करेंगे range select करने के बाद bracket बंद करेंगे इसके बाद enter press करेंगे तब जाकि यह sum आएगा लेकिन यह यहां पे हमने formula पूरा लगाया तब जाकि यह यहां पे sum आया अब हम क्या करना जाते हैं इस sum को automatic करना जाते हैं तो इसको करने के लिए क्या करेंगे इसको मिटाएंगे ये मिटाएंगे पहले इसको करने के लिए पहले तो है यहां पे क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद सिधा यहां पे auto sum पे क्लिक करेंगे यह दिखो auto sum पे यहां पे क्लिक किया क्लिक करने के बाद यहां पे फार्मूला आटोमेटिक ही लग जाएगा लगने के बाद हम क्या करेंगे एंटर प्रेस करेंगे तो यह यहां पे इसका सम आ जाएगा अगर हमें दूसरे का यहां पे सम चाहिए आटोमेटिक तो एक तो हम यहाँ पे click करके auto sum पे जाके यह auto sum और इसके बाद enter करके यह आजाता है अगर ऐसा नहीं तो हम यह auto sum दूसरे method से भी कर सकते हैं इसको देखो यह यहाँ पे select किया select करने के बाद auto sum पे गए अब यहाँ पे formula नहीं आएगा यहाँ पे सिधर value आजाएगी यह देखो यहाँ पे click किया यह सिधर यहाँ पे sum होके आगया तो यह भी method है करने का अगर हमें यह सारे automatic sum यहाँ पे आजाए नीचे यह सभी subject के यहाँ पे physics, math, computer science यह सभी के यहाँ पे sum आजाए तो हम कैसे करेंगे इन सभी को यहाँ पे select करेंगे select करने के बाद इन तीनों का auto sum चाहिए बिना यहाँ पे formula लगाए तो हम सिधा यहाँ पे click करेंगे यह देखो यहाँ पे click किया तो यह सभी का यहाँ पे sum होके आगया तो इस प्रकार यहाँ पे हम automatic यह sum निकाल सकते हैं अगर यही sum हम keyword के shortcut keys से करना जाते हैं तो हम क्या करेंगे जैसे यह English subject है इसका sum चाहिए तो हम यहाँ पे click करेंगे और keyword से add plus equal to press करेंगे यह देखो यह press करते हैं यह जैसे auto sum किया है वैसे ही यहाँ पे आ जाएगा इसके बाद enter press करेंगे तो यह यहाँ पे इसका sum आ जाएगा निचे यह देखो सारे का sum ही यहाँ पे आ गया अगर सभी का sum चाहिए तो इसको पहले delete करते हैं यह delete किया अगर इनका सभी का यहाँ पे sum चाहिए तो हम यह काम keyword के जरीवी कर सकते हैं जैसे कि इसको सभी को select किया select करने के बाद हम keyword से add plus equal to press करेंगे तो यह दिखो सभी का यहाँ पे sum होके आ जाएगा इसके बाद इसको delete करेंगे यह जितना भी है इसको delete किया इसके बाद है auto sum में आगे जाएंगे हम यहाँ पे auto sum पिक लिकिया auto sum के बाद है auto average अगर auto average निकालनी है suppose करो यह जो English subject है इसकी auto average हमने यहाँ पे निकालनी है तो इसको कैसे करेंगे यह सारा यह number यहाँ हमने select किया नीचे तक यहाँ तक इसकी average यहाँ पे निकालनी है तो हम क्या करेंगे यहाँ पे auto sum पे जाएंगे और यहाँ पे average पे click करे तो ये देखो इनकी average जो है यहां पे निकल के आ जाएगी अगर इन सभी values की average यहां पे निकलनी है निचे तो हम के करेंगे यह सारी values हमने select की इसके बाद auto average यहां पे गए auto average यहां पे click किया तो ये देखो सभी की auto average यहां पे निकल के आ जाएगी तो इस प्रकार हम यहां पे auto average भी निकाल सकते हैं इसके बाद इसको delete किया delete करने के बाद आगे जो है अमारे पास तो count number जैसे suppose करो हमने ये English में कितने हैं ये इन numbers को count करना है chemistry के कितने है ये physics के कितने है तो ये सभी numbers हमने यहां पे निचे count करने है यहां पे हम सभी को select करेंगे numbers हैं count होके यहां पे आगे ये देखो जैसे English में है ये 6 number हैं ये देखो 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो यहां पे 6 आगया सभी के यहां पे 6 number हैं तो ये निचे 6, 6 यहां पे आगया इसके बाद इसको delete किया delete करने के बाद अगला है यहां पे auto sum में maximum number कि ये जो जितने भी number लिखे हूँ है जैसे English subject में किसके maximum है वो यहां पे आजाएं committee में किसके maximum है वो यहां पे आजाएं physics में किसके है math में किसके है या computer science में किसके है तो यहां पे निचे आजाएं कि maximum number किसके हैं तो इसको क्या करेंगे हम सभी को select करेंगे select करने के बाद auto maximum यहाँ पे click करेंगे यहाँ पे click करने के बाद यह दिखो तो यह दिखो English में जो सबसे ज़्यादा नंबर है यहाँ पे वो है 88 और यह जो chemistry के है वो है 85 और इसके बाद यहाँ पे physics के हैं वो है 68 और यहाँ पे math के 95 और computer science के 84 तो यह सभी जो निच्चे आए यह maximum नंबर आए इसके बाद इसको delete करेंगे यह delete किया delete करने के बाद आगे हैं हमारे पास minimum तो हम के करेंगे इसको select करेंगे select करने के बाद auto minimum यहाँ पे click करेंगे यह दिखो auto minimum number यहाँ पे click करेंगे तो यह दिखो हमारे पास तो यह दिखो English subject में सबसे कम जो number आए यहाँ पे वो 45 है तो 45 number यहाँ पे आगे और यह जो chemistry के हैं सबसे कम यहाँ पे आगे यह दिखो 49 इसके बाद आगे देखो physics में सबसे कम number है 62 इसके बाद math में यह आगे 45 और computer science में यह 59 number यह minimum number है तो इस तरह से हम यहाँ पे अगर minimum number निकालने आए तो हम automatic minimum number यहाँ पे निकाल सकते हैं तो इस वीडियो में हमने सीखा कि auto sum कैसे किये जाता है auto average कैसे निकाली जाती है maximum और minimum number कैसे निकाली जाती है कि वारे में सीखा अगर आपको मेरी यह वीडियो अच्छी लगी तो please subscribe my channel धन्यवाद